हेलो एवरीवन आज हम शिक्ष्य निर्देशाल्य राश्ची राजधनी छेत दिल्ली का 15 सेप्ट्रमबर का कारेपत्र 17 करेंगे तो कि हिंदी का है पाठ पापक हो गए से रिलेटेड और ये सात्री का है तो पापक हो गए नामक एक नाटक है से आज हम एक और समबाद को पढ़ेगे पेड लेकिन चिट्थी जिसे लिखी गई हो लालताओ उसे ही पढ़नी चाहिए वह प्राइवेट होती है प्राइवेट लेटर बॉक्स मैं कहा किसी की चिट्थी पास रख लेता हूँ जिसकी होती है उसे मिल ही जाती है किसी की बहुत महत्र लगता है आदमी मैं पच्चे उठाने वाला हूँ दूसरा कोई काम करने की मेरी इक्षा ही नहीं होती अभी थोड़ी देर पहले एक घर से ये लड़की उठाई है मैंने गैरे नींद में सो रही थी अब तक उठी नहीं है उठेगी भी नहीं मैंने इसे सुहे दोर रहे हूँ तो ऐसा किया जाए इसे यहीं लिटा कर अपने जरा कुछ खाने की तलाश करी जाए देखा कुछ मिल जाए तो इतनी रात गए यहां इस वक्त अभी किसी का आना मुम्किन नहीं है तो अब यहां पे कुश्चिंस यहां लालताओ किसे का आ गया है पेट्टी शब से शुरू होने वाले किनी दो पंक्तियों के नाम लिखे चिट्टी रिखना सबको पसंद है चिट्टी हम अपने दूसरों के रिष्टेदारों को लिखते हैं बच्चे उठाने वाले आदमी ने लड़की को उसके घर से उठाया था पेट में जैसे चुए खूद रहे हो इस वाक्य से अब क्या समगते हैं पेट में जैसे चुए खूद रहे हो इस वाक्य का मतलब है बहुत भूख लगना बच्चे उठाने वाला लोगों से आप अपनी रख्शक कर सकते हैं सोचकर लिखे हम अकेले बाहर नहीं निकलना चाहिए और अगर कोई हम किसी भी तरह का लालच दे कर कहीं ले जाने की बात करें तो उससे हमें साफदान होना चाहिए और उसी समय चिला का सब को बताना चाहिए तो यहाँ पर वक्षीट खताम होती है अब हम मिलेंगे लेक्स वक्षीट के साथ तब तक के लिए बाहर जाए